Exercise 6.3 question number 11. In figure E is a point on side CB produced of an isosceles triangle ABC with AB is equal to AC. If AD is perpendicular on BC and EF is perpendicular on AC, prove that triangle ABD is similar to triangle ECF. आकृति में AB और AC बराबर दिए हुए हैं, समद्विबाहु त्रिभुज है और BC को E तक बढ़ाया गया है। अब AD जो है परपेंडिकुलर है, लंब है BC पर और EF लंब है AC पर। हमने ABD को ECF के सिमिलर प्रूव करना है। तो उसी तरह जो यहाँ गिवन है वो लिखेंगे हम, और यहाँ पे क्या दिया है कि लाइनें जो हैं, साइड्स जो हैं वो इसकी इक्वल हैं, AB is equal to AC। और प्रूव क्या करना हमने, ये भी यहाँ पे दिया है, आप देख पा रहे होंगे triangle ABD is similar to triangle ECF। तो प्रूफ में क्या आ जाएगा, दिन जिन दो ट्रायंगल्स को हमने सिमिलर प्रूव करना उन्हीं की बात हमने करनी है, triangle ABD and triangle ECF। अब देखिए यहां इन्होंने कहा AB is equal to AB is equal to AC। AB अगर AC के इक्वल है तो क्या होगा, angle B is equal to angle C, AB is equal to AC, क्योंकि बराबर भुजाओं के सामने के कोण बराबर होते हैं। और दूसरा कौन सा होगा एंगल, जो 90 डिग्री का है। अब 90 डिग्री का देखिए यहाँ नजर आ रहा है आपको, यहाँ पे F है और यहाँ पे D है। D is equal to F 90 degree, ये भी गिवन है, परपेंडिकुलर दिए हुए हैं हमें। ये थर्ड एंगल अपने आप इक्वल हो जाएगा। हमें हमने बताया था कि अगर दो एंगल इक्वल हैं थर्ड अपने आप इक्वल हो जाता है ऑटोमेटिकली। तो इसके मतलब triangle A B D similar to triangle E C F, angle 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 criteria लग जाएगा। हमें यही यहाँ प्रूव करना था, ये ट्रायंगल समरूप है। और यही आपको देखो कितना मुश्किल लग रहा होगा सम, बट आपको केवल यहाँ पे दो एंगल पर एक एंगल आपको निकालना है, दूसरा 90 डिग्री का प्रूफ दिया हुआ है, थर्ड ऑटोमेटिक इक्वल हो जाएगा और ये कोण कोण समरूपता नियम से दोनों त्रिभुजें समरूप हो जाएंगी। ये क्वेश्चन हमारा इलेवेंथ यहाँ कंप्लीट हो जाता है बच्चों।